गुड मॉर्निंग और आज का जो मेरा टॉपिक है वो काफ़ी सेंसिटिव टॉपिक है, लेकिन मेरा उद्देश्य जो है ना आप लोग को जानकारी देना है, कोई सनसनी फैलाना या कोई और उद्देश्य नहीं है। मैं बहुत बेसिक बातें करना चाहता हूँ कि एक सिक्सटी सेवेंथ का पेपर लीक हुआ, ये बहुत लोगों के लिए, बहुत ज़्यादा लोगों के लिए बहुत दुखद घटना थी। देखिए सिक्सटी सेवन के लिए मैंने इस चैनल के माध्यम से लगभग लगभग जो है सत्तर अस्सी सेट्स करवाए थे और बहुत सारे प्रश्नों को डिस्कस किया था। इस हिसाब से डिस्कशंस किया था मैंने कि जो लोग सिर्फ मेरे चैनल से भी जुड़े हुए हैं उनका किसी का पीटी जो है वो रुकता नहीं। और देखिए लगभग जो है 120 125 मार्क्स के क्वेश्चंस जो थे वो पीछे के सेट से आ रहे थे। तो इस हिसाब से जो कुछ लोग मेरे से जुड़े हुए थे वो सब सेफ थे, सुरक्षित थे, मतलब प्री अधिकांश का निकल जाता। और बहुत लोग बहुत कष्ट करने के बाद बहुत दूर जाके एग्ज़ाम दिए थे। एग्ज़ाम तो जानते ही हैं सेंटर्स की क्या स्थिति होती है कि घर से दूर रहने के कारण बहुत सारे लोग जो है रात भर जग के तो बहुत कठिनाई से एग्ज़ाम देते हैं और एक बार एग्ज़ामिनेशन देने के बाद उनकी हिम्मत नहीं रहती। बहुत ज़्यादा सीरियस एस्पिरेंट्स को परेशानी तो होती है। देखिए बहुत आ, एक कॉमन सी बात है कि 67 का जो पेपर है वो पूरा का पूरा पेपर लीक हो गया। तो क्या ये पहली बार हुआ है या इससे पहले भी कभी हुआ है बीपीएससी का पेपर लीक? देखिए 66 का जो है लीक हो गया था, लेकिन वो पूरा पेपर लीक नहीं था, लेकिन उससे भी बहुत बुरा था। जैसे क्वेश्चन पेपर जो है ना उसका आंसर लीक हो गया था। जैसे कि मान लीजिए कोई क्वेश्चन पेपर है, उस क्वेश्चन पेपर में ए बी सी डी चार ग्रुप होते हैं। तो जो ट्रेडिशनल लोग हैं, अभी मैंने कई बड़े अधिकारियों से भी बातचीत की थी, उनका ये कहना है कि जब आंसर लीक हो गया तो उससे क्या हो गया, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा। देखिए फ़र्क पड़ता है, उसी से मेन फ़र्क पड़ता है। जैसे A B C D group है, अगर मान लीजिए कोई A group A B C D करके उत्तर अगर लीक हो जाता है तो शायद उसका बेनिफिट नहीं मिले स्टूडेंट्स को। मान लीजिए कि मैं छात्र हूँ और ए ग्रुप का जो की लीक हो जाता है, पहले का ए, दूसरे का सी, तीसरे का ई, चौथे का डी, तो उससे ज़्यादा क्या फ़र्क पड़ेगा। ज़रूरी थोड़े कि वो सेट एग्जामिनेशन में मुझे मिले, वो तो कूड़ा कचरा है, उसका तो कोई वैल्यू नहीं है। लेकिन अगर देखिए कोई भी सेट हो, ए बी सी डी कोई भी सेट हो, अगर उसके आंसर्स लीक हो गए कि पहले का उत्तर राजा राम मोहन राय, दूसरे का लॉर्ड बेंटिक, तीसरे का ये, तो जब मैं उन सारों को घोट लूँगा टोटल 150 क्वेश्चंस को, तो जो फिगर मुझे वहाँ दिखाई देगा, अब सारे एस्पिरेंट जो होते हैं मैक्सिमम लोग कुछ ना कुछ पढ़े लिखे लोग होते हैं, सभी ग्रेजुएट होते हैं, तो अगर वो आंसर्स को चार बार पाँच बार घोट लें, देख लें, तो वो आराम से टिक लगा पाएंगे, उनको समस्या नहीं होगी। और मतलब जो स्कोर होगा वो भी 90% प्लस चला जाएगा, यानी कि सब लोग कट ऑफ में आ जाएंगे। 66 बीपीएससी में ऐसा हुआ था और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने मेंस दिया और कुछ का इंटरव्यू भी है और बहुत सारे संपर्क में भी बहुत सारे लोग हैं। तो उन लोगों ने बोला था कि बाई चांस उनके पास आ गया था 11 बजे वो की, और उन्होंने फिर उसको जो है ना मतलब पढ़ के और जब वापस गए वहाँ पर तो उनको बेनिफिट मिल गया उसका, और बहुत लोगों को लीक भी हुआ था। तो ये सब लोग इसको जान गए थे लगभग लगभग जितनी सीरियस तैयारी करने वाले हैं और जो अच्छे अच्छे पोस्ट पे लोग हैं या जो भी है, सब लोग जान गए थे कि हाँ पेपर लीक होने का अब ट्रेडिशन बीपीएससी में आ गया है। तो इस हिसाब से लोगों की जो है ना वो बातें चेंज हो गई थी, जो मेंटलिटी होती है ना, बहुत सारे लोग जो बहुत सारे लोग हैं वो पेपर लीक के फिराक में पड़ गए थे, क्योंकि सबसे बड़ा बैरियर जो किसी सीरियस एस्पिरेंट का होता है वो होता है प्री टेस्ट। मेंस में जिसकी आंसर राइटिंग अच्छी है उसको ज़्यादा तकलीफ नहीं आती है, वो मेंस आराम से निकाल ले जाते हैं। सबसे ज़्यादा परेशानी अभी भी प्री टेस्ट में ही होती है, और जो एक बार दो बार मेंस निकाल चुका है उसके लिए बहुत आसानी होता है फिर अंदर सेवा में जाना, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं हो जाती है। इसके ऊपर मैं, मैं सेपरेट मतलब चर्चा करूंगा और जहां तक हो सके मैं गाइड भी करूंगा, ओपन गाइड करूंगा। तो देखिए सबसे तो ये बात हो गई थी 66 में जो है आंसर की लीक हो गई थी। नियम से वो पेपर कैंसिल हो जाना चाहिए था, या अभी भी अगर सरकार संवेदनशील है तो इस बात को ज़रूर ध्यान देगी। और 66 का पेपर भी अगर अभी कैंसिल कर दे, लगता तो नहीं है क्योंकि बहुत सारी पेचीदगी इसमें भी शामिल होती है, लेकिन हाँ बुरा हुआ क्योंकि एक सेंटर का फिर बोला कि इस सेंटर से लीक हुआ, उस सेंटर का एग्जामिनेशन हॉल का कैंसिल किया गया, उस सेंटर का जो कैंसिल किया गया बाद में उसका जब सेंटर का री एग्जामिनेशन हुआ तो मुझे जहाँ तक ख्याल है कि वहाँ से एक भी बच्चा सेलेक्ट नहीं हुआ, एक भी बच्चे का प्री में नहीं हुआ, जो कि अपने आप में बड़ा आश्चर्य का बात है, क्योंकि कट ऑफ इतने ज़्यादा भाग गए थे ना, मतलब कट ऑफ इतने ज़्यादा चले गए। पेपर लीक होने का सबसे गंदा नुकसान होता है छात्रों का कि कट ऑफ ज़्यादा हो जाने के कारण जो है वो सारी अच्छे लोग उसमें आ ही नहीं पाते हैं आंसर राइटिंग वाले सेक्शन में। बहुत सारे कारण हैं, जैसे 108 अगर 100 प्लस अगर कट ऑफ अगर सामान्य वर्ग का जा रहा है, अगर देखिए 95 से अगर ज़्यादा कट ऑफ भाग रहा है कि कभी भी एग्जामिनेशन का, तो वो डाउटफुल उसको माना जाएगा। मैंने बहुत सारी कैलकुलेशंस की है जिसमें प्रैक्टिकल कुछ लोगों के आ सकते हैं 112, कुछ के 120 भी आ सकते हैं मार्क्स, लेकिन ऐसे लोगों की संख्या बहुत कम होगी। और जिनके 120, 122, 125 तक आएंगे, ज़रूरी नहीं है कि वो मेंस क्वालिफाई कर जाएं, उसका अलग हिसाब किताब है, वो मैं यहाँ पे सब बातें नहीं बताने वाला।
यहाँ पे मैं टॉपिक पे ही रहूँगा। इसके बाद देखिए कौन लोग एग्जामिनेशन का पेपर लीक करते हैं। आ, मैंने आरटीयू का पेपर जो है ना पाँच छः साल अपने पास रखा है। राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटी का जो पेपर है, आ, मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में जब पढ़ा रहा था तो बहुत पहले आ जाता था, दस दिन बारह दिन पहले। पेपर के साथ वहाँ पे सील वील भी आती थी, जो अलग अलग तरीके के सेंटर सील होती थी और यूनिवर्सिटी की सील होती थी, तो अलग हिसाब किताब, वो सब्जेक्टिव पेपर्स होते थे तो अलग हर कॉपी के ऊपर सील लगाई जाती थी। वो मुझे ही मालूम होता था कि किस दिन कौन सी सील लगेगी, और इस हिसाब से अगर कोई बच्चा कॉपी अगर चुरा भी ले तो अगले दिन वो कॉपी उसके किसी काम की नहीं होती थी, क्योंकि मैं ही सील देता था, ए बी सी डी करके सील आती थी। तो जिस दिन मेरी इच्छा है तो ए निकाल दिया, मेरी अगले दिन मेरी इच्छा है तो सी निकाल दिया। अल्टरनेट दो दिन एक सील मैं नहीं चलाता था, कभी नहीं चलाया आज तक। तो, तो उस हिसाब से बहुत मुश्किल था कि कोई बच्चा कॉपी चुरा के अगले दिन होकर के ले आए। और बहुत तरीके से हमने सिस्टम को डेवलप कर रखा था, यानी पेपर आता था, डबल लॉक में उसको हम रखते थे, यानी कि एक रूम था, अंदर से उसकी एंट्रेंस है तो उसमें एक लॉक है, अंदर में हॉल आया, हॉल के अंदर में एग्जामिनेशन का जो क्वेश्चन पेपर आता था, उसके अंदर में एक रूम था, उसके अंदर में एक जो था ना वो गोदरेज था। तो गोदरेज में दो चाबियां लगती थी, दो चाबी से गोदरेज खुलता था, एक चाबी दो चाबी, दोनों चाबी दो अलग अलग लोगों के पास रहती थी। एक चाबी मेरे पास रही थी, एक चाबी executive director sir S L Agarwal ji के पास रही, जो अभी जे सी आर सी यूनिवर्सिटी में बड़े पोस्ट पे हैं, शायद डीन विन शायद वी सी वाइस चांसलर वगैरह हैं वहाँ पर वो। तो उनके साथ मेरा बहुत अच्छा रहा हमेशा ही। बाद में उन्होंने बहुत बुलाया भी, लेकिन कि आप हमारे साथ रह के काम कीजिए, यहाँ पर कहाँ बिहार में कहाँ चले गए, जयपुर अच्छी जगह है। लेकिन वो अलग केस है कि मैं बिहार में ही क्यों रहना चाहता हूँ और बिहार में ही क्या काम करना चाहता हूँ, ये अलग इशू है। तो दो चाबी रहती थी, मैंने किसी भी कंडीशंस में एस एल अग्रवाल जी को वो अपनी जो चाबी थी वो नहीं दी रखने के लिए, उनको एक चाबी दे दी जो ऑफिस में रख देते थे, दूसरी चाबी मैंने अपने पास रखी, प्रोटोकॉल का पूरी तरह से पालन किया और मेरे सेंटर से कभी भी पेपर जो है बाहर नहीं गया। और बहुत सारे जैसे डिमांड बहुत थी, अभी इंजीनियरिंग कॉलेज के लोग हैं, स्टूडेंट थे, उसको किसी भी कीमत पर ख़रीदना चाहते थे। तो वहाँ का एक लोकल माफिया था ध्रुव नारायण, तो उसने मेरे से रिक्वेस्ट की कि वो मुझे पाँच लाख रुपए देगा और अगर मैं उसको इंजीनियरिंग के पेपर्स की एक फ़ोटो कॉपी खींचने दूँ तो, और वो सब अरेंज कर देगा, इस हिसाब से अरेंज करेगा कि पता नहीं चलेगा किसी को। सील वील रहती थी, सारी चीज़ था और बहुत सारे टेक्निक्स थे कि सील भी हटा दिया, दूसरा सेम उसी तरह का लिफाफा लाया, पैक कर दिया, क्योंकि लिफाफे को फेंका, खोला और फेंका, यही होता था। तो इस हिसाब से सील पता नहीं चलता। उसने बहुत सारी बातें बोली, बहुत सारी, लेकिन मैं कभी भी इस मैं वैल्यू नहीं दिया मैंने उस व्यक्ति को, न बात की न वैल्यू दिया। देखिए माइंड सेट था अपना, चाहे कुछ ही हो जाए, अपने नाम को, अपने स्टेट के नाम को बिल्कुल ख़राब नहीं करना है, क्योंकि मैं राजस्थान में था, अगर किसी कारण से बात अगर खुलती, जो कि संभव नहीं है कि बंद रहे, तो ऐसे कंडीशन में मेरे साथ साथ मेरे स्टेट का नाम भी ख़राब होता। और ये मैं किसी भी किसी भी परिस्थिति में ये होना, होने नहीं देना चाहता था। तो ये डिमांड एंड सप्लाई का मामला होता है। अगर बहुत सारे लोग अगर क्वेश्चन पेपर मांगेंगे तो कुछ लोगों को ये आसानी से पैसा बनाने का साधन लगेगा। तो कौन लोग करते हैं? देखिए, जो ऊपर के हाई लोग हैं, हाई अथॉरिटी के लोग हैं, वो क्वेश्चन लीक करते हैं। इसका बताता हूँ मैं। क्वेश्चन जो है बीपीएससी का वो इस तरह का होता है कि जनरलाइज कोई नहीं बना सकता। ये नहीं कि आधे घंटे में कोई इतने पेपर बना दे, अगर दस लोग हैं और सभी एक्सपर्ट हैं वो शायद पूरा पेपर को सॉल्व कर दें। तो किसी सेंटर जैसे मेरे लिए है, मेरे लिए अगर आधा घंटा पहले मुझे लग जाए तो शायद शायद मैं किसी के लिए पूरा की तैयार कर दूँ, शायद, ज़रूरी नहीं है। और वो भी कोई तेज़ तरार लड़का रहेगा तो ही उस की से उसको फ़ायदा होगा, अन्यथा तो क्या मतलब कोई मतलब नहीं है। तीन चार लोग मुझे भी ज़रूरत पड़ेंगे कि अगर आधे घंटे में पूरा पेपर बना देना हो तो आधे घंटे पहले पेपर लीक होना, एक घंटे पेपर लीक होना, ये बात हजम, हाजमे से बाहर है। 66 का जो की लीक हुआ था उसे साफ लगता था कि वो किस तरह से, मतलब मुझे लगता था एक रात पहले ही जो सातिर लोग हैं उनके हाथ में वो क्वेश्चन पेपर लग गया था, जिससे उन्होंने उसकी पूरी की जो है बना के अपने छात्रों में डिस्ट्रीब्यूट कर दी। और ऐसा जनरली जो है मैं किसी पे ब्लेम नहीं कर सकता। मैं राजस्थान आरएएस में जो हुआ था, मैं उस घटना को याद करता हूँ कि आरपीएससी का प्री खासा कोटी सर्किल में एक इंस्टीट्यूशन उसकी तैयारी कराती थी, तो उसके पास आरपीएससी का पूरा क्वेश्चन पेपर आ जाता था एक रात पहले। वो लोग सब उसकी की जो है ना स्टूडेंट्स को रटवा देते थे। एक रात पहले आ गया पेपर, रटवा दिया। सुबह से पहले, क्योंकि राजस्थान भी काफ़ी बड़ा स्टेट है, सभी को अपने अपने गंतव्य पे भेज दिया जाता था, सभी छात्रों को रटवा के। भाई ना उसको पर्ची देते थे ना क्वेश्चन पेपर देते थे, कुछ नहीं भाई, पर्ची उर्ची कुछ नहीं, आप रट लो, सारा आंसर्स रटा दिया। क्वेश्चन पेपर वहाँ पर है, क्वेश्चन पेपर को अलग रखा, जो आंसर्स आएंगे आंसर्स को रटवा दिया। भाई रात भर तुमको इतना भाई कोचिंग में इतना पढ़ाया, अब कम से कम इस लायक तो हो ही कि भाई आंसर्स को रट के याद रख सको, तो आंसर रटवा दी और आंसर रटवा के सबको रवाना कर दी। ये बात खुल गई और मतलब बहुत पेपर्स वगैरह में भी आए, बहुत सारी बातें हुई, लेकिन बाद में ये सब चीज़ें दबा दी गई। उस बार उस दौरान ऐसा भी हुआ था, जो कट ऑफ था सभी कैटेगरी का एक ही कट ऑफ हो गया था, एक फिक्स कट ऑफ था सभी कैटेगरी का, यानी S C, S T, O B C, E B C, general का एक ही मार्क्स पे सिलेक्शन हुआ था प्री का। और उसकी तारीफ में खूब सारे पुल बांधे गए थे राजस्थान के पेपर में। और वहाँ पर भी मतलब वहाँ पर भी इस लेवल की लेवल का करप्शन और बेईमानी है, मुझे देख के हैरत हुई थी। मुझे लग रहा था कि राजस्थान में लोग काफ़ी ईमानदार होंगे, लेकिन मैं वहाँ पर चूँकि पंद्रह साल से प्लस मैंने वहाँ पे अपनी सेवा दी और वहाँ से जुड़ा हुआ रहा हूँ, तो कुछ मामलों में बिहार और राजस्थान में बहुत सारी समानता है, जो ये भी मामला है। तो सारा मामला डिमांड एंड सप्लाई का है। सरकारी नौकरी चाहिए, सरकारी नौकरी में भी अधिकारी की नौकरी है, उसको लेकर के लोगों में गजब का जुनून होता है और उस जुनून में कुछ लोगों को पैसा कमाने का ये साधन दिखता है बड़े अधिकारियों का, तो वहाँ भी बड़े स्तर पे हो रहा था। अब यहाँ पर देखिए, छियास सड़सठ में पहली बार नहीं था, छियासठ में तो बजाबता बहुत पहले सिक्सटी सिक्स बीपीएससी में पेपर लीक हुआ होगा। पेपर लीक होने के बाद उसके आंसर्स तैयार की गई होगी। आंसर्स तैयार करके बजाबता जो स्टूडेंट्स जो थे लाभान्वित उनको रटाया गया होगा और उसी में से किसी स्टूडेंट्स ने 11 बजे किसी अपने नज़दीकी व्यक्ति को भेजा होगा, उसने दूसरे को, दूसरे ने तीसरे को, और तुरंत ही वो वायरल होके सभी के मोबाइल पे आ गई होगी। जैसे मेरे मोबाइल पे भी आई थी, मैं जहाँ तक ध्यान कर रख, लेकिन मैं उस समय मोबाइल मैंने स्विच ऑफ कर रखा था। बाद में आया तो टाइमिंग के अनुसार से पता चल जाता है कि वो एग्जामिनेशन से पहले का था। जिसने भी उसको वायरल किया था उसका क्या इंटेंशन था समझना बहुत मुश्किल था। लेकिन जो इसके भुक्तभोगी थे, जैसे बहुत सारे लोग हैं जो भुक्तभोगी थे, जो 105 106 नंबर ला के भी जो कट ऑफ में नहीं आ पाए, वो इससे बहुत ज़्यादा खिन्न हो गए थे। और इस बार वो तैयार बैठे थे कि ऐसा कुछ भी होगा तो वो एक दूसरे को वायरल नहीं करेंगे, वो सीधा का सीधा जो है वो पत्रकार को ही भेजेंगे। और इस बार तो दुखद रूप से वो पूरा का पूरा पेपर लीक हो गया। तो नॉर्मली जो है बड़े इंस्टीट्यूशंस के जो लोग होते हैं, बड़े इंस्टीट्यूशंस जो चलाते हैं, वो अपने नाम के लिए कि ये देखिए हमारे इतने बच्चे सेलेक्ट हो गए, मेरे इतने बच्चे सेलेक्ट हो गए, वन टाइम में क्लिक कर गया, इतना हो गया, उसके लिए वो इस तरह की, इस तरह का काम करते हैं, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट उनको मिलता है। जो पेपर लीक के लीक का काम उन्हीं के द्वारा होता है। नॉर्मली एक बात बताता हूँ, डिमांड एंड सप्लाई, बच्चे वही हैं, पैसा वहीं पे कर सकते हैं, और बच्चे जिनका नहीं सिलेक्शन हुआ कंटिन्यूअसली बहुत बार, वो बड़े निराश भाव से परेशान होके अपने टीचर्स, अपने डायरेक्टर से मिलते हैं, सारी बातें उससे करते हैं। इस हिसाब से वो वो बना लेते हैं, व्यवस्था बैठा लेते हैं कि नहीं ठीक है हम लीक करके। और जो छात्र होते हैं वो सोचते हैं कि भाई एक लाख में वो हमें पेपर दे रहे हैं सेंटर वाले, सेंट जो जो चलाने वाले हैं, जो रैकेट वाले हैं, रैकेट वाला किसी से 20-25 लाख में पेपर लेता है, तो वो जो नीचे से एक सर्किल बनता चला जाता है कि वो सोचता है कि हम किसी को दस हज़ार में दे दें, कोई किसी सोचता है बीस हज़ार में दे दें, तो इस तरह से निगोशिएशंस वगैरह होती रहती है। तो जब क्वेश्चन पेपर आता है तो इसके जस्ट बाद नीचे वाले को बेचने की कोशिश हो की जाती है, फिर सभी लोग तो पैसे देते नहीं हैं। तो मान लीजिए कि A B C D E लोग हैं, A B C D E पांच लोग हैं, वो डाउट करते हैं कि नहीं हम तो पहली बार है मेरा बीपीएससी, हम तो पैसे नहीं दे सकते हैं, हमको बस देखना है कि क्वेश्चन पेपर कैसा है। तो क्या किया कि एग्जामिनेशन से एक घंटे पहले उसको ही पेपर देख लिया कि ये देखो इसी तरह का पेपर आएगा अगली बार।
अगर पहले पैसा पे कर दोगे तो ये पेपर तुमको मिल जाएगा। तो ये हिसाब किताब हुआ। तो पेपर 67 का जो है वो कम से कम लीक हुआ तो समझिए काफ़ी पहले लीक हुआ, यानी एक दिन 24 घंटे हो सकता है कि पहले लीक हुआ होगा, आधा एक घंटा पहले सेंटर से एग्जामिनेशन पेपर लीक हो जाना, ये हो जाना, ये सब थोड़ा सा अतिशयोक्ति है, ये समझदारी की बात लगती नहीं है। छियासठ का आंसर एक घंटा पहले आ गया था, यानी कि क्वेश्चन पेपर काफ़ी पहले लीक हो गया, कम से कम पाँच घंटे, छः घंटे, आठ घंटे पहले। यानी कि राजस्थान का पैटर्न यहाँ पे बिहार में दोहराया गया कि बच्चों को आंसर्स रटा दिए गए छियासठ में और आंसर्स रटा के उनको सेंटर पे भेज दिया गया। उसी में से किसी व्यक्ति ने उस आंसर्स की कॉपी बना ली और इसके बाद उसको वायरल कर दिया। और आजकल देखिए सोशल मीडिया के ज़माने में जबकि वो तुरंत फैल गया था, एक सेंटर का एग्जामिनेशन कैंसिल किया गया और फिर उस सेंटर से का जब एग्ज़ाम हुआ तो किसी का सिलेक्शन नहीं हुआ। मतलब क्या हो रहा है, मतलब आप समझ सकते हैं, मतलब जो छात्र हैं उनको किस लेवल से उनको चीट किया गया। खैर देखिए, इसका असर, सबसे बुरा असर जो होता है ना, वो सीरियस एस्पिरेंट्स पे पड़ता है, जो अपने मन से पूरी तैयारी करते हैं और एग्जामिनेशंस देते हैं। कटअप आगे जाने के कारण जो है बहुत दुखद स्थिति होती है, उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता आगे के फेजेज़ में और वो हताशा के शिकार हो जाते हैं। और अगली बार वो पता तो सबको होता है। देखिए ऐसा थोड़ी है जैसे पेपर लीक है, दारूबंदी जैसा है। अब मैं पर्सनली किसी पे ब्लेम नहीं कर रहा और मैं काफ़ी सम्मान करता हूँ अपने चीफ मिनिस्टर का कि एक विजनरी व्यक्ति हैं वो। लेकिन जैसे कि दारू है, दारू मिलता हर जगह है, लेकिन सरकारी आंकड़े और बाकी चीज़ों में वो अलग चीज़ है। दारूबंदी की फ़ायदे भी हैं। दारूबंदी का ये फ़ायदा है कि जैसे शरीफ लोग, महिलाएं, बच्चे जब रोड पे निकलते हैं तो कोई शराबी उनके सामने में कोई नाटक नहीं कर सकता है। ये दारूबंदी का सबसे बड़ा फ़ायदा है कि दारू पीते हैं लोग और चुपचाप अपना मर गए, ये उसका ड्रॉबैक है, वो अलग है। इसका प्रोस एंड कॉन्स के ऊपर में हम लोग फिर चर्चा करेंगे। लेकिन उसी तरह क्वेश्चन पेपर है। क्वेश्चन पेपर जो है लगभग हर एक एग्जामिनेशंस का कुछ रसूखदार लोगों के पास पहले पहुंच जाता है और ये छुपा हुआ चीज़ नहीं है। बड़े-बड़े जो जनप्रतिनिधि हैं, जो जिनका काम ही है बहुत सारे लोगों से संपर्क में रहना और इधर से उधर करना, उनकी कमाई का ये मुख्य जरिया है। जो बड़े पॉलिटिकल पार्टी से मिले हुए हैं, जो बड़े कोचिंग संस्थान हैं, इन सब की ये कमाई का जरिया है। वहाँ के ज़रिए उनकी इनकम है। और, और कोई और जैसे नौकरी में सेटिंग, मैं मिल मैं मिलता रहता हूँ बहुत सारे जनप्रतिनिधियों से, बहुत सारे लीडर्स से, तो नौकरी में सेटिंग, क्वेश्चन पेपर लीक वगैरह, इससे वो बहुत गहराई से जुड़े हुए हैं और सबको मालूम भी होता है। और उनकी शिकायत करने का भी कोई मतलब नहीं है, शिकायत कोई इतना सीरियस नहीं है ना उनको पकड़ने के लिए। हमारी व्यवस्था जो है उसमें नीचे के लेवल से करप्शन है, मतलब बहुत नीचे से ऊपर तक करप्शन है। सब लोगों को लगता है। दूसरे देखिए, एक होता है ना भाईचारे का भावना, जो एक दूसरे के प्रति भाईचारे का भावना, वो अपने यहाँ डेवलप उतनी उस लेवल से नहीं हुई कि लोग इस बारे में ज़्यादा सोचें, विचारें, किसी का हक ना कर्ब हो जाए, ये देखा जाए। तो इसका असर यही होता है कि जो इस छात्र सीरियस होते हैं उनके साथ काफ़ी नुकसान होता है। और देखिए राज खुलता क्यों है, ठीक है ना, राज खुल क्यों जाता है कि क्वेश्चन पेपर लीक हो गया, जिसको लीक हो गया वो पेपर दे दे। देखिए क्वेश्चन पेपर जिस जिनको बहुत पहले मिला, टाइम से मिल गया, उन्होंने उसका सॉल्यूशन किया, लेकिन अब उन्होंने पैसा खर्च कर रखा है। अब उन्होंने पैसा जो खर्च कर रखा है तो वो चाहते हैं कि हमारे कुछ अपने रिलेटिव नज़दीकी लोग भी उससे लाभान्वित हो जाएं, तो नज़दीकी लोगों को भी वो भेजते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि हस्बैंड वाइफ दोनों एग्जामिनेशन दे रहे हैं, अब ये घर घर में एग्जामिनेशन देते हैं इसका लोग, तो, तो हस्बैंड ने अपनी वाइफ को बताया, बोला किसी को नहीं बताना, ये लो पेपर। अब वाइफ का भाई भी एग्जामिनेशन दे रहा है, तो वाइफ ने अपने भाई को बोला कि ये लो, किसी को मत बताना। अब वाइफ के भाई ने अपनी गर्लफ्रेंड को भेजा पेपर, बोला ये लो किसी को मत बताना। उस गर्लफ्रेंड ने अपने भाई को बताया कि लो किसी को नहीं बताना। उसने अपने जो सर्कल्स हैं उसमें सबको बताया कि लो किसी को नहीं बताना। अब इतने सारे चीज़ों में जो समय लगा जाने में, तो जिसको सबसे लास्ट में पेपर मिला एकदम एग्जामिनेशन शुरू होने से पहले, उसने उसको उठाया और पत्रकार साहब को भेजा। पुरी जी बहुत बढ़िया व्यक्ति हैं जिन्होंने इस मामले को उठाया, नहीं तो इस पर फिर लिपापोती हो जाती। उन्होंने इसको यूट्यूब ही, यूट्यूब वीडियो ही बना दिया बहुत समय से पहले, अन्यथा अगर ये सोशल मीडिया में ही घूमता रहता ना तो इस पर फिर छियासठ जैसा मिट्टी पड़ जाता और बहुत लोगों का गला कट जाता। तो वहाँ तक ये आराम से पहुँच जाता है, ये चैन बन जाता है। जनरली क्या है कि बड़े कोचिंग संस्थान पेपर लीक जब करते हैं ना तो अपने तक ही सीमित रखते हैं, यानी अपने छात्रों को अपने सेंटर में रोक लेते हैं। जैसे राजस्थान का मैं याद कर पाता हूँ कि जब पेपर वहाँ आरपीएससी का आता था तो उस सेंटर पे ही सारे छात्रों को रोक लेते थे, रात भर उनकी तैयारी कराई जाती थी, तीन बार, चार बार, पाँच बार, और इसके बाद सब लोगों को जो है ना वहाँ से रवाना कर दिया जाता था और सब लोग सेंटर पे जाके खूब अच्छा परफॉर्म करते थे। तो ये आरपीएससी में बहुत दिनों तक खेल चला, प्री मेंस इंटरव्यू सब में सेटिंग वगैरह रहती थी। एक ही घर के इस बार आरपीएससी के रिजल्ट में आपने देखा होगा कि नेता के घर के बहुत सारे लोग सेलेक्ट हो गए। उसने बोला हमारे बच्चे टैलेंटेड हैं तो उसमें मेरा क्या दोष। खैर वो अलग इशू है, वो टैलेंट तो बाद में है, दिखता है। देखिए मेरा एक है कि छात्र क्या करें जब ऐसा घटना होता है, छात्र क्या करें। छात्र को कभी भी पेपर लीक में उलझना नहीं चाहिए। जो छात्र हैं, मैं मेरे से जितने लोग जुड़े हुए हैं ना, मैं सब लोगों को एक ही सलाह देता हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए, माफियाबाजी में ना पड़िए ना। हाँ, कोई चीज़ है अगर आपको मिलता है तो सीधा आपके पास बहुत सारे नंबर है, जैसे ईमेल कर दीजिए सीएम को और बाकी चीज़ों को। और कभी भी इन सब पेपर लीक वगैरह चीज़ों में नहीं उलझिए। जो माफिया लोग हैं वो आपको कहाँ ले जाके मारेंगे। व्यापम घोटाला को देख लीजिए, व्यापम में इतना बड़ा घोटाला था, कोई बड़ी मछली नहीं फंसी। जो लोग ऑलरेडी सर्विस में थे, सेटिंग के जरिए गए थे, उन्हीं की डेड बॉडीज मिलती थी, कभी यहाँ कभी वहाँ, कभी इधर कभी उधर, ताकि कोई भेद न खोले। अंतिम कड़ी को तोड़ दिया गया, 40-45 लोगों की हत्या हो गई, कहीं कोई जांच नहीं, कहीं कुछ नहीं, मतलब ऐसी अंधेर अंधेर गिरी हुई ना। और बाद में देखिए जो पब्लिक को भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा, यानी जिस गवर्नमेंट में व्यापम घोटाला हुआ अभी भी वही गवर्नमेंट है। मैं क्या बताऊं उस चीज़ को, मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट नहीं करता, नहीं मैं किसी मतलब व्यक्ति पूजा में भरोसा करता हूँ। देखिए, हमारा लोकतंत्र अभी मैच्योरिटी के उस फेज में नहीं गया जहाँ पे हर व्यक्ति जो है वो इस, इस हिसाब का पढ़ा लिखा है और ये इस हिसाब की समझदारी उसकी है कि वो अपना प्रॉपर हित समझ सके। देखिए, हमारा हित जो है ना, जैसे मेरा हित सभी लोगों के हितों की रक्षा के साथ जुड़ा हुआ है। जब सभी लोग खुशहाल नहीं होंगे तो मैं कैसे खुशहाल हो सकता हूँ? सभी लोग जब प्रॉपर वे में नहीं आएंगे तो हम कैसे सही से जी सकते हैं? अगर हमारे पड़ोस में लोग अगर दुखी हैं तो हम सही से रह ही नहीं सकते, वो तो नेचुरल सी चीज़ है। और हम कैसे सही से रहा जाए, कैसे क्या किया जाए, इसके इसको लेकर के तो बहुत सारी बातें हो सकती है। तो मेरा छात्रों से बस एक ही जो है गुजारिश है, कभी भी इन चक्करों में ना पड़ें। पेपर लीक होता है, कुछ भी होता है, पेपर आपके पास आ गया, अगर उसको सॉल्व करने के चक्कर में ना पड़े, उसको सीधा जो है आगे उसको फॉरवर्ड कर दें किसी बढ़िया पत्रकार को, और वहाँ से जो है ना मतलब देखिए क्या रिस्पॉन्स होता है। जो इंटेलिजेंट सरकार के लोग में, में बैठे लोग हैं वो प्री मेंस में उतना सेटिंग बैठाने को लेके आतुर नहीं है कि प्री मेंस जो क्वालिफाई करके आते हैं तो इंटरव्यू में सेटिंग बैठाना उनके लिए ज़्यादा आसान है। इंटरव्यू में जो लोग पहुंचे होते हैं वो खुद ही बहुत ज़्यादा गिड़गिड़ा के लोगों के पास पहुंचते हैं कि भाई दो बार इंटरव्यू दे दिए, तीन बार इंटरव्यू दे दिए, सिलेक्शन नहीं हुआ, हमारे लिए कुछ कर दीजिए। और फाइनेंस करने वाले लोग भी तैयार बैठे होते हैं कि उनके लिए फाइनेंस कर दें। वो एक अलग कहानी है, वो एक अंत अंतहीन बात हो जाएगी। हर चीज़ का जो है ना हमारे पास इंफॉर्मेशन होता है, एविडेंस कलेक्ट करना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल क्या नामुमकिन है। इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें हैं और इसके पीछे पढ़ने का भी नहीं है। मैं जैसे मैं कुछ लोगों को जानता हूँ, कुछ लोग क्या बहुत लोगों को मैं जान रहा हूँ और आप लोग भी जानते होंगे, पेपर में भी देखिए जितने करप्शन के चार्जेस में अधिकारी पकड़े जाते हैं बाद में वो वापस से सरकारी जॉब में ले लिए जाते हैं और फिर मलाईदार पोस्ट पे पहुंच जाते हैं। सरकार को दूसरे लोग नहीं मिलते और बड़े अजीब सी स्थिति है। कई बार तो मुझे लगता है कि शरिया लॉ जो है ना वो ज़्यादा अच्छा लग रहेगा इन करप्ट लोगों के प्रति कि भाई सीधा फांसी लटकाओ ना, नए लोगों को मौका दो, क्या मतलब कई बार मुझे लगता है। लेकिन फिर मेरा एक है कि फिर नहीं, डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ और बाकी चीज़ें मेरे अंदर हंट करने लग जाती है कि भाई नहीं, ऐसे क्या विधि का शासन होना चाहिए। लेकिन लेकिन देखिए आप प्रैक्टिकल देखिए ना कि भाई क्या एनार्की की तरफ हमारा जो है क्षेत्र जो है वो जा रहा है, किस तरीके से जा रहा है। तो देखिए सीधा है, कभी भी किसी भी हालत में गलत हथकंडे को ना अपनाएं, अपने मेहनत पे भरोसा रखें और ख़ुद पढ़ के बहुत मेहनत करके एग्जामिनेशंस को अपीयर करें, क्योंकि बहुत सारे सेंटर्स पर क्योंकि बहुत सारा लोग, बहुत ज़्यादा लोग शामिल होते हैं, तो बहुत कुछ लोगों को लाभ, कुछ लोग क्या लगभग हर एग्ज़ाम में कुछ हज़ार लोगों को लाभ मिलता है पेपर का। उनको कोई ना कोई होता है जानकार और इस हिसाब से सेंटर्स दूर दराज this that होता है कि उनको लाभ मिल जाता है। सरकार को ये करना चाहिए कि जो मेंस के लिए जो सेलेक्ट करते हैं ना लोगों को, तो उसकी संख्या बढ़ा देनी चाहिए, कम से कम 20 से 30 गुनी कर देनी चाहिए मेंस के लिए सेलेक्ट होने वाले लोगों को, क्योंकि इससे क्या होगा, जो पेपर लीक, पेपर तो बहुत सेंटर्स पे इधर उधर हो जाता है, तो वहाँ से जो सीरियस एस्पिरेंट्स हैं उसमें से कुछ लोग सर्किल में आ जाएंगे, जो टैलेंटेड हो गए तो मेंस में अपने आप छन के वापस वहाँ आ जाएंगे। ये एक हिसाब किताब होगा। दूसरा चीज़, ये चीज़ मैंने देखा है, एक चीज़ और जो किए जाने की ज़रूरत है वो ये है सरकार को कि सरकार इस बार पेपर जो लीक हुआ सड़सठ का, उसके पीछे एक बहुत बड़ा लॉजिक था कि एक घर से अगर पाँच लोग छः लोग अगर दे रहे हैं, अगर महिलाएं दे रही है पेपर और सबको लग रहा है कि पचास हज़ार पचास हज़ार आएगा, तो सब लोगों ने माफिया के साथ पूरा हिसाब किताब बैठा लिया आगे बढ़ के कि हम तो जो पैसा बचेगा ना, जैसे दस लोग हो गए तो पाँच लाख हो गया, बोला हम आपको चार लाख रुपया दे देंगे। तो माफिया ने बोला ग्रुप्स बना लो और उन ग्रुप्स को हम क्वेश्चन देंगे, सबका सिलेक्शन होगा, हमको पहले पैसा दे दो। सबने सोचा कि हमको जेब से क्या लगना है, जो पचास हज़ार जो लगता है उसी में से तो पैसा दे देना है उसको, दस हज़ार रुपये तो बचत ही हो जाएगा। तो ये एक पॉलिसी फेलियर जैसी जो है ना, मैं मान रहा हूँ स्थिति कि पचास हज़ार रुपये जो दिए जा रहे हैं तैयारी के लिए, इसका ये थोड़ा सा नुकसान है। मतलब सरकार जो है ना उस पैसे के बजाय जो बढ़िया कोचिंग संस्थान है उसके साथ टाई अप कर ले, आ, हम लोग को भी जोड़ दे उसमें, तो बहुत अच्छा रहेगा भाई, हम लोग को भी उसमें जोड़ दे और छात्र दे जो जिससे पढ़ना चाहे, मतलब पचास सौ लोगों का जो जो लोग इंटरव्यू तक दिए हुए हैं या जो लोग सेलेक्टेड भी हैं और जो लोग चाहें आगे बढ़ के जिनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर हो, उनको बच्चे अलॉट कर दे और उनको पैसा का पेमेंट करे मेंस की तैयारी के लिए। और स्टूडेंट्स है ना, मतलब उनका फीडबैक भर दे, जो फीडबैक फॉर्म है तो होता है वो भर दे, है ना। तो तैयारी जब प्री क्वालिफाई करे ना, तो उसको मेंस की तैयारी के लिए, आंसर राइटिंग के लिए और बाकी चीज़ों के लिए, प्रैक्टिस के लिए उसको गुरुओं को पैसा दे। कम पैसे में काम भी हो जाएगा और बहुत सारे लोगों का भला भी हो जाएगा। और समझिए तो आ, कुछ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जैसी बात भी होगी। ये अब डायरेक्ट जो छात्र को देते हैं पैसा पढ़ने का, तो उसमें लोगों को लालच आया, कम से कम प्री निकालें। तो इसके कारण रेलवे की तैयारी करने वाले, ग्रुप डी सी वगैरह के सब लोग ने आ, अब सब लोग आ गए भीड़ में। वो मेंस नहीं देना चाहते, वो हर हाल में, वो मेंस की तैयारी भी नहीं करते, हर हाल में सिर्फ पीटी के लिए चीज़ों को घोट रहे हैं, फैक्ट फिगर्स को। प्री निकले पचास हज़ार रुपया मिलेगा। तो ये हिसाब किताब है। जिनका सोशल माइंडसेट नहीं है, जो सोसाइटी के बारे में नहीं सोच रहे, सामाजिक समस्याओं को सुलझाने के बारे में नहीं सोच रहे, उनको सिविल सर्विसेज में नहीं आना चाहिए। जिनके पास गहराई से नॉलेज नहीं है किसी चीज़ की, उनको सिविल सर्विसेज को बख्श देना चाहिए। खैर, अभी के लिए बातचीत बहुत हो गई। अब से वापस से हम लोग पढ़ाई के फेज में आएंगे और स्टडी फुल रहेंगे। सभी जो भी बेस्ट चीज़ होता है वो मैं इस चैनल के माध्यम से देने की कोशिश करूंगा। अभी तो फ़िलहाल एक ही है, जल्दी इस चैनल के माध्यम से कुछ बढ़िया घोषणाएं भी करूंगा और सब लोगों को जोड़ूंगा भी। सब लोग जुड़ें, सब लोग पढ़ें, बेकार के हथकंडे में ना पढ़ें पढ़ें। पेपर अगर लीक होके आपके पास आता है तो सीधा सीएम को, पीएम को और प्रेसिडेंट को सीधा मेल कर दें। साथ में जो है ना सीसी और बीसीसी का कॉन्सेप्ट अपनाएं। जो कार्बन कॉपी जो है हर मेल का, वो कम से कम पाँच लोग को ज़रूर भेज दें, दस बारह पंद्रह, एक पीएम को, सीएम को और मीडिया समूह को। इस हिसाब से ये हो जाएगा कि पेपर जनरलाइज जो होता है ना और कटअप जो भागता है वो थोड़ा बच जाएगा। नहीं तो नॉर्मली क्या होता है कि कट ऑफ हाई हो गया, जैसे 66 में हुआ था, वहाँ से बहुत लोगों का मन टूटा और वो लोग फिर जो है पेपर के चक्करों में आ गए कि भाई हम तो 105 106 नंबर ला करके भी नहीं मेरा हो पाया, कुछ का 107 नंबर पे भी नहीं हो पाया। तो इस इसके बाद वो लोग का मन टूट गया था। खैर, आज के लिए इतना ही। हम लोग फिर हाजिर होते रहेंगे। बहुत दिनों के बाद मैं चैनल पे आया हूँ, इसलिए क्योंकि मैं ये नहीं चाहता था कि आप लोग डिस्टर्ब हो जाए। मैं जनरली एक महीना पहले ही चाहता हूँ कि कोई भी क्लासेस को बंद कर दूँ ताकि आप लोगों को रिवीजन का मौका मिले। अब जिस दिन एग्ज़ाम है उससे पाँच दिन पहले आप यूट्यूब खोल के बैठे हैं तो इसका, या दस दिन पहले यूट्यूब खोल के बैठ रहे हैं किसी किसी अकाउंट, उसका ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलता है। अपने खुद के नोट्स बनाएं, खूब बढ़िया गहराई से नोट्स बनाएं। जैसे मैंने पढ़ाई पढ़ाने के लिए भी इस तरह के नोट्स बनाए थे बहुत गहराई से, है ना, कि भाई कोई भी चीज़ अगर पढ़ाना है ही है तो क्यों ना गहराई से चीज़ों को बताया जाए। अपने खुद के जो है ना, मतलब खूब घोटें, खूब लिखने की प्रैक्टिस करें, खूब लिखने की प्रैक्टिस करें, खूब घोटें, और इस हिसाब से जो है एग्जामिनेशंस में अपीयर हों। मेरे संपर्क में जिनका भी सिलेक्शन होता है और ज, जब मेरे से बातचीत होती है मुझे बहुत अच्छा लगता है, मतलब मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है। कुछ लोग मिठाई उठाई देते हैं या कुछ लोग मिठाई भिजवाते हैं तो भी बहुत अच्छा लगता है। कुछ लोग जो है ना मतलब ऑनलाइन मीडियम से पेमेंट करते हैं तो वो पेमेंट का पूरा पैसा जो है ना मैं फिर गरीब बच्चों की पढ़ाई और उनके नोट्सबुक्स के ऊपर में खर्च करने कर देता हूँ, मतलब कुछ रखता नहीं है अपने पास। चलिए अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। जय हिंद।